हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education Clinic. आज हम बात करेंगे garlic के बारे में, लहसुन के बारे में। बहुत सारे लोग ये बोलते हैं कि आ, कोई होम रेमेडीज़ बताइए, आ, कुछ ऐसा बता दीजिए कि जो हम खुद कर सकें। तो उसी सीरीज़ में हमने फूड एंड मेडिसिन एक सीरीज़ हमने बनाई है, जिसमें हम उन सारे फूड्स की बात करते हैं जिनकी की मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ हैं, जो आपकी बीमारी को ठीक करने में, बीमारी से बचाने में मदद करते हैं आपको। तो आप इस सीरीज़ को पूरा देखिए और उस सीरीज़ से फ़ायदा उठाइए और दवाइयों के अननेसेसरी स्टीरॉयड या एंटीबायोटिक या पेन किलर के इस्तेमाल से आप जितना बच पाएँ उतना बढ़िया है। मेडिसिन्स को फॉर इमरजेंसी या फिर आप ट्रीटमेंट के लिए यूज़ करें, लेकिन प्रिवेंशन के लिए, हेल्थ को बूस्ट करने के लिए आप, मैं चाहूँगा कि आप अपने फूड को ही मेडिसिन के रूप में समझें और फूड को मेडिसिन की तरह इस्तेमाल करें, क्योंकि हमारा फूड एक बेस्ट मेडिसिन है। यदि हम अपने फूड का सही इस्तेमाल समझ लें और फूड को हम जैसे हम मेडिसिन एक्यूरेट डोज और उसके सही तरीके से हम डोज लेते हैं, उसी तरीके से यदि एक्यूरेट तरीके से हम क्लिनिकली और हम एक साइंटिफिक वे में अपने फूड का कंजम्पशन करें तो हम न केवल बीमारियों से बच सकते हैं बल्कि फूड को एज ए मेडिसिन यूज़ कर सकते हैं। तो आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट फूड जो एक मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ से कम्प्लीटली फुल है, garlic के बारे में बात करेंगे, garlic के हेल्थ बेनिफिट के बारे में बात करेंगे। जनरली इसको लोग लहसुन कहते हैं, garlic कहते हैं, या इसका जो साइंटिफिक नेम है, जो वैज्ञानिक नेम है, ये एलियम सैटिवम है। Allium sativum is a scientific name, medical name आप समझ सकते हो, लेकिन आप garlic और लहसुन के नाम से इसे जानें। ये एक, आ, एक कॉम्बिनेशन होता है कलियों का, मतलब आठ दस कली होते हैं, उसमें आठ दस पार्ट होते हैं एक ही लहसुन के आ, उसमें। तो आप एक लहसुन या एक से दो कली आप ले सकते हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा तो नहीं, लेकिन यदि आप ये एक से दो भी कंज्यूम करते हैं तो आपको बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट होंगे। अब सवाल ये है कि लहसुन को हम किस तरह से कंज्यूम करें, उसका सही तरीका क्या है। लहसुन का आप पानी ले सकते हैं, लहसुन की चटनी आप खा सकते हैं, और लहसुन आप सब्जियों में इस्तेमाल कर सकते हैं। लहसुन आप वेजिटेबल्स और फ्रूट्स में टैपिंग मैंने ऊपर लहसुन का जो पाउडर आता है वो आप ले सकते हैं। और लहसुन को हम ट्रेडिशनली और भी बहुत सारी चीज़ों में यूज़ करते हैं, and there are some medicine उसमें भी लहसुन यूज़ किया जाता है। और वेस्टर्न में जो होम्योपैथी और जो आयुर्वेदा पे जो रिसर्च हुई है, या फिर आपकी जो जितनी भी हर्बल मेडिसिन पे रिसर्च हुई है उसमें GARLIC को फादर ऑफ वेस्टर्न मेडिसिन कहा है बहुत सारे साइंटिस्ट ने। तो GARLIC जो है, लहसुन जो है, वो बहुत ही इम्पोर्टेंट कंटेंट के साथ है। आ, उसकी अपनी हेल्थ प्रॉपर्टीज़ हैं, उसकी क्लिनिकल प्रॉपर्टीज़ हैं और उसके जो कंटेंट हैं उसमें वो मेडिसिनली बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो हम ये अब समझेंगे कि लहसुन के क्या-क्या फ़ायदे हैं। सबसे पहले जो लहसुन का बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल है दिल और के बीमारी में, यानी blood pressure की बीमारी में आपने सुना होगा कि लहसुन का एक पार्ट खाइए और आपको ब्लड गाढ़ा नहीं होगा, cholesterol नहीं बढ़ेगा, ट्राइग्लिसराइड नहीं बढ़ेगा और आपकी जो आर्टरीज है उसमें ब्लड का सर्कुलेशन अच्छा होगा। तो ये आपने बहुत सारे लोगों से सुना होगा। दूसरे नंबर पे आते हैं ब्लड शुगर, जो बहुत कॉमन सी प्रॉब्लम है आजकल। diabetes के पेशेंट ये लहसुन ले सकते हैं, इससे ब्लड को शुगर को कम करने में आ, मदद मिलती है, क्योंकि ब्लड जब गाढ़ा हो जाता है तो ब्लड शुगर को मैनेज करना बहुत मुश्किल होता है। तो ब्लड का जो गाढ़ापन है, जो ब्लड के अंदर एक कीचड़ बन जाता है, उसको लहसुन कम करता है और इंसुलिन को सेंसिटिव बनाता है, यानी इंसुलिन का जो सिक्रीशन है आ, उस पर सेंसिटाइज करता है उसको, यानी उसको ज़्यादा इफेक्टिव बनाता है, जिससे कि ग्लूकोज़ का जो कन्वर्जन है वो प्रॉपर हो जाता है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आता है कि ओबेसिटी में इसका इस्तेमाल करते हैं, फैटी लीवर के लिए बहुत अच्छा है, एंटी माइक्रोबियल है, यानी जो माइक्रोब्स होते हैं पेट के, जो कीड़े हैं, जो बैक्टीरिया माइक्रोब्स हैं, आ, उसको किल करके रिड्यूस करता है। आ, इस, कुछ लोगों को प्रॉब्लम हो सकता है क्योंकि लहसुन के अंदर सल्फ़र होता है, सल्फ़र के कारण उसका स्मेल थोड़ा गंध ज़्यादा है। कुछ लोग हो सकता है ना खाएं, तो मैं उनको नहीं फोर्स करूंगा, आपकी अपनी चॉइस है, या कुछ लोगों का अपना रिलीजियस या ट्रेडिशनल रीज़न हो सकता है तो वो अवॉइड कर सकते हैं। आ, दो से चार ग्राम सफिशेंट रहता है एक दिन के अंदर, उससे ज़्यादा खाने की ज़रूरत नहीं है। बट आई पर्सनली एडवाइज़ कि लहसुन को आप चटनी के रूप में खाएं तो वो ज़्यादा इफेक्टिव होता है और वो डाइजेस्टिव सिस्टम को प्रमोट करता है और अच्छे से एब्जॉर्ब होता है और उसके साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होते। दूसरा है कि इन्फ्लामेशन को कम करता है, पेन को कम करता है। जो जॉइंट्स के लेवल पे इन्फ्लामेशन होती है, जो पेन होती है, उसको रिड्यूस करता है। एंटी कफ, एंटी कोल्ड, यानी जुकाम, खांसी, सर्दी में आ, कफ आ, में इसका इस्तेमाल किया जाता है। कुछ हर्बल और आयुर्वेदिक प्रिपरेशन में भी आपको GARLIC मिल जाएगा। तो GARLIC से काफ़ी हद तक आपका जो एंटी एलर्जिक और एंटी जो कफ और कोल्ड की जो प्रॉपर्टीज हैं वो होने के कारण काफ़ी हद तक आराम मिलता है और ये रेगुलेट करता है। तो आप किसी न किसी रूप में GARLIC का, लहसुन का इस्तेमाल करें। ये आपके हेल्थ के लिए, आपके डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए, नर्वस सिस्टम के लिए, plus more over cardiovascular system के लिए एंड लिम्फेटिक सिस्टम के लिए बहुत अच्छी मेडिसिन है, जो ना केवल आपके सिस्टम को रेगुलेट करता है बल्कि PREVENTION करता है, आपको बीमार होने से बचाता है और काफ़ी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ आपको प्रोवाइड करता है। Thank you very much and take care yourself.